नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे टाटा के इविजन प्लेटफॉर्म के बारे में टाटा का क्या है इविजन प्लेटफॉर्म और टाटा किस तरह की कार इस प्लेटफॉर्म पे लाँच करता है और टाटा इस प्लेटफॉर्म के बाहर भी किस तरह की कारों को लाँच क बात करते हैं Tata के EVOSPORE के बारे में types के बारे में इसकी क्म कित अ उड़िज्द क्या था उत्ति घाल डोस्तों हम सकी बारे में सब्सेपहले Tata करने इसको 20208 रामें जिनेवा मोटर सो में इसको करता हुआ तह दुस्तेट का सीच प्लेटफॉर्म है Pacific रेज़ कारण के बारे में, इस में क्या है कि दोस्तों जो लंबी दूरी की कारण हैं, जो अधिक्तम दूरी तय करेंगे, उनके बारे में टाटा ने इसको बताया था, कि इस प्लेटफोर्म में, वो किस तरह की कारत में कारत या तो ان समको भूण स करेगा, तो यह यह आपको टाटा ने 2018 मार्च में बताया था कि वो इस प्लेटफॉर्म पर 400 किलोमेटर की रेंज वाली कारों पर काम कर रहा है और उसने एक काम करके भी दिखाया उसने पिछले दो सालों में एक के बाद एक कई एलेक्ट्रिक वीकल को मार्केट में लॉंच किया है टाटा के इविजन प्लेटफॉर्म के बाहर होई कारों के लॉंच के बारे में हम बताएं तो वो है टाटा टेगोर इलेक्ट्रिक टाटा ट्यावगों इलेक्ट्रिक और नेक्सोन को भी उसने इलेक्ट्रिक में लॉंच किया है टाटा की जितने भी जो इलेक्ट्रिक कारह हैं जो उसकी प्रीमियम कारह होती है वो अपने e-vision platform के तहट उसको launch करता है और टाटा का जो e-vision platform है वो एक conceptual platform है जो वो एक business set करता है और उस पर वो काम करता है और उस पर वो research and development करके काफी बढ़िया कारह को निकालता है अब market से खबर आ रहे हैं कि टाटा ने जो अपना e-vision platform के तहर सेट किया है वो है 1000 km लंबी दूरी की कारों के बारे में तो दोस्तों अगर ऐसा हो जाता है तो काफी ज़्यादा बड़ी बात होगी देश के लिए टाटा की एक आरे 1000 km लंबी रेंज होंगी दोस्तों इनका बैटरी वेकप भी काफी बढ़िया है आपने अक्सर टेसला को ही इलेक्टरेक और बैटरी के बारे में काफी अच्छा काम करते हुए सुना होगा पर ऐसा नहीं है दोस्तों हमारे देश में भी टाटा जैसी कंपनियों ने एक से बढ़के एक बिजन सेट किये होंगे और वो भी एक सेट बढ़के काम कर रही है तो हमें उम्मीद है कि जल्ली टाटा कुछ अच्छा काम करेगा और एक दुनिया में अपना नाम रोसन करेगा दोस्तों अच्छी बात है कि टाटा अपना प्लेटफॉर्म के तैट कोई भी अपना जो कॉंसेप्ट कारे होती है कोई भी प्रोडक्ट होता है उसको सबसे पहले लाने की कुछिस करता है जैसे भले टाटा नैनो फ्लॉप हो गई हो पर दोस्तों ए दुनिया की सबसे सस्ती करती और ऐसा नहीं था कि इसमें काफी ज़्यादा कोई खरावी थी पर दोस्तों हर प्रोडक्ट मार्केट में नहीं चल पाता तो इस तरीके से टाटा अपना कोई भी प्रोडक्ट यू कुछ काफी बढ़ियां है और अगर वो इस पर काम हो जाता है तो देश के लिए काफी अच्छा होगा दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंकी दोस्तों